सो, हमारी कंडीशन ये थी कि पिछले वीडियो पे 150 कमेंट के बाद Santino की वीडियो आएगा लेकिन आप लोगों ने लिटरली डबल कमेंट किए इसीलिए बिना किसी देर के वीडियो को शुरू करते हैं। ओके तो इस वीडियो को हम लोग टोटल तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे। सबसे पहले हम Santino की प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे फिर नॉर्मल सिचुएशन पे कैसे यूज करना है उसके बारे में बात करेंगे फिर इंटेंस सिचुएशन पे कैसे यूज करना है उसके बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं Santino की प्रॉब्लम से। तो जब आप Santino को लेकर गेम प्ले करोगे उस टाइम पर आप बार बार ये तीन प्रॉब्लम को फेस करोगे। सो नंबर थ्री प्रॉब्लम ये है कि जब आप Santino की एबिलिटी लगाकर किसी पे रश करोगे मैक्सिमम टाइम एनिमी आपकी स्टैचू के पास वेट करते रहते हैं। जब आप टेलीपोर्ट होकर वहां पे पहुंचोगे वही एनिमी आपके ऊपर फायर करके आपको नॉक कर सकते हैं। एंड नंबर टू प्रॉब्लम ये है कि जब आप एंड जोन की इंटेंस फाइट पे एबिलिटी यूज करोगे बहुत बार आप टेलीपोर्ट होकर जोन के बाहर जा सकते हो। एंड नंबर वन प्रॉब्लम उनको आ रहा होगा जो लोग ओल्ड स्टाइल Santino यूज करना चाहते हैं। मतलब वो लोग ये नहीं चाहते कि Santino की एबिलिटी मूव करे, वो चाहते हैं कि Santino की एबिलिटी किसी एक जगह पे खड़े रहे और वो रश करके वापस पीछे टेलीपोर्ट हो सके। सो इसीलिए मैं आपको एक छोटी सी सोल्यूशन देता हूँ कि अगर आप Santino को ओल्ड स्टाइल जैसा यूज करना चाहते हो तो यूज करने से पहले किसी भी वॉल की तरफ देखते हुए Santino की एबिलिटी यूज कर लेना, जिससे होगा कि Santino की एबिलिटी आगे मूव करके उसी वॉल पे ब्लॉक हो जाएगा एंड फिर आप रश करके वापस उसी जगह पे टेलीपोर्ट हो सकते हो। और अगर आप एक ओपन एरिया पे हो जहां पे Santino की एबिलिटी को ब्लॉक करने के लिए कोई वॉल नहीं है तो उस टाइम पर आप ग्लूवॉल का भी यूज कर सकते हो, जहां पे एक ग्लूवॉल लगाने के बाद Santino की एबिलिटी वहीं पे ब्लॉक हो जाएगा एंड अगर उसके बाद ग्लूवॉल टूट भी जाता है फिर भी Santino की एबिलिटी मूव नहीं करेगा। एंड अभी हम बात करते हैं पार्ट टू के बारे में कि how to use Santino in normal situation. अब इसमें टोटल तीन ट्रिक है, जिनमें से नंबर थ्री ट्रिक ये है कि आप Santino की एबिलिटी यूज करते हुए बिना फॉल डैमेज के किसी भी बिल्डिंग से नीचे आ सकते हो। अब इस ट्रिक को अप्लाई करने के लिए जिस बिल्डिंग से आपको नीचे आना है आपको बस उसी डायरेक्शन से Santino की एबिलिटी यूज करना है, जिससे होगा ये कि स्टैचू एकदम नीचे आएगा और फिर आप आराम से टेलीपोर्ट होकर विदाउट फॉल डैमेज नीचे आ सकते हो। एंड नंबर टू ट्रिक पे आप अपने फेक लोकेशन बना सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मान लो आपके सामने एक एनिमी है, सो उस टाइम पर आपको एबिलिटी यूज करके एनिमी के ऊपर एक फेक रश की एक्टिंग करना है एंड जैसे ही एनिमी अपना लोकेशन चेंज करना स्टार्ट करेगा तो आपको वापस टेलीपोर्ट होकर उस जगह पे आना है और फिर एक दूसरी जगह से एनिमी के ऊपर सरप्राइज अटैक देना है। एंड नंबर वन ट्रिक पे आप सेफली एयरड्रॉप को लूट सकते हो। बहुत बार क्या होता है कि आप एयरड्रॉप लूटने जाते हो और फिर एयरड्रॉप के पास एनिमी के साथ फाइट हो जाता है, लेकिन इस ट्रिक पे आपको एयरड्रॉप को लूट करने से पहले एक सेफ जगह पे एबिलिटी यूज करना है और फिर जैसे ही आप एयरड्रॉप लूट के कंप्लीट करोगे उसके बाद वापस टेलीपोर्ट होकर आपको वही जगह पे आ जाना है। अब ये तो हो गया कि नॉर्मल सिचुएशन पे कैसे यूज करना है, लेकिन cs rank पे बहुत बार इंटेंस फाइट हो जाता है। सो उस टाइम पर अगर आप Santino को परफेक्ट यूज करोगे then enemy आपको टच भी नहीं कर सकता। सो इसीलिए हम बढ़ते हैं पार्ट थ्री की तरफ, मतलब how to use Santino in intense situation. लेकिन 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 उससे पहले प्लीज आप लोग मुझे एक बात कमेंट करके बताओ कि आपने अल्वारो को एलिट अल्वारो पे कन्वर्ट करा है या फिर नहीं, क्योंकि अभी अभी आप में से ही कुछ सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट करके बताया कि ग्रेनेड के लिए एलिट अल्वारो सबसे बकवास कैरेक्टर है। सो प्लीज आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपके हिसाब से एलिट अल्वारो कैसी कैरेक्टर है एंड क्या मुझे अल्वारो को एलिट अल्वारो पे कन्वर्ट करके आपके लिए वीडियो बनानी चाहिए या फिर नहीं। लेकिन अभी के लिए हम लोग बात करते हैं how to use Santino in intense situation. अब इस पार्ट के अंदर टोटल छह ट्रिक है और हम सबसे पहले बात करते हैं नंबर सिक्स ट्रिक के बारे में। अब इस ट्रिक को यूज करते हुए आप cs rank के अंदर एनिमी के लोकेशन डिटेक्ट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मान लो आप ये कंफ्यूज हो कि आप जहां पर रश करने वाले हो वहां पर एनिमी है या फिर नहीं, तो उस टाइम पर आप इसकी एबिलिटी यूज करके सामने चेक करने जा सकते हो एंड अगर आपको वहां पे एनिमी मिले देन आप टेलीपोर्ट होकर पीछे आ सकते हो और फिर अपनी पूरी स्क्वाड के साथ वहां पे रश कर सकते हो। एंड अभी हम बात करते हैं नंबर फाइव ट्रिक के बारे में। एंड ये ट्रिक यूज करके आप किसी भी एनिमी को जोन के अंदर ट्रैप कर सकते हो। अब आपको ये बात पता होगा कि cs rank के अंदर एंड जोन मूव करता है। सो इसी की वजह से जैसे जोन मूव करना स्टार्ट करेगा आपको अपनी एबिलिटी को जोन की तरफ छोड़ देना है और फिर एनिमी अगर जोन के बाहर है उस टाइम पर आपको एनिमी के ऊपर रश कर देना है, जिससे होगा ये कि एनिमी आपके साथ फाइट करने में बिजी हो जाएगा और आप उसी टाइम पर टेलीपोर्ट होकर पीछे आ जाना और फिर एनिमी आपके साथ फाइट करने के चक्कर पे जोन के अंदर ही ट्रैप हो जाएगा। एंड अभी हम बात करते हैं नंबर फोर ट्रिक के बारे में, जिसको यूज करते हुए आप इंटेंस फाइट से अपने आप को एस्केप कर सकते हो। अब इस ट्रिक को यूज करने की दो तरीका है, एक हो गया प्री प्लान और एक हो गया क्विक प्लान। सो सबसे पहले हम बात करते हैं प्री प्लान के बारे में, मतलब इसमें आपको पहले से ही प्लान करके रखना है कि आपको कहां पे टेलीपोर्ट होना है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको ये लग रहा है कि आप जहां पे रश करने वाले हो वहां पे आप सिचुएशन को हैंडल नहीं कर सकते, सो उस टाइम पर आप अपनी एबिलिटी को किसी एक जगह पे छोड़ देना और फिर सामने रश कर देना एंड जैसे ही सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल चला जाए आप टेलीपोर्ट होकर पीछे आ सकते हो। लेकिन क्विक प्लान में क्या होता है कि अगर आपके ऊपर इमीडिएट रश हो जाता है उस टाइम पर आप Santino की मूविंग एबिलिटी यूज करते हुए किसी भी फाइट से इजीली एस्केप कर सकते हो। एंड अगर मैं इसका बेस्ट एग्जाम्पल दूं तो वो है ये वाला क्लिप। बेसिकली ये मेरा एक सेकंड आईडी है, वहां पे मैं ऐसे ही गेम प्ले कर रहा था, लेकिन उस टाइम पर ये वाला क्लिप रिकॉर्ड हो गया। सो बेसिकली यहाँ पे मैं एक एनिमी के ऊपर रश करता हूँ, उसको काफी ज्यादा डैमेज दे देता हूँ, लेकिन वो नॉक नहीं होता, लेकिन उसके वजह से उसके बाकी सारे टीममेट को मेरी लोकेशन के बारे में पता चल जाता है। फिर थोड़ी देर बाद उसके बाकी टीममेट मेरे पे रश करते हैं, लेकिन उसी टाइम पर मैंने Santino की मूविंग एबिलिटी लगा के उस जगह से आराम से एस्केप कर लिया और फिर ग्लू लगा के अपने आप को इजीली प्रोटेक्ट कर लिया। एंड अगर यहाँ पे एस्केप की बात चल रहा है तो मैं आपको बता दूं कि आप Santino को यूज करते हुए होमर की एबिलिटी और ग्रेनेड से अपने आप को इजीली एस्केप कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मान लो आपके सामने वाला एनिमी होमर चालू कर रहा है, सो आपको जैसे ही साउंड सुनाई दे उस टाइम पर Santino की एबिलिटी लगा के अपनी लोकेशन चेंज करना स्टार्ट कर देना है। एंड जैसे ही होमर आपके ऊपर हिट होगा फिर आपको टेलीपोर्ट होकर पीछे आ जाना है जहां पर आपके ऊपर होमर की एबिलिटी वर्क ही नहीं करेगा। एंड अगर हम बात करें ग्रेनेड की तो वो पूरी की पूरी नसीब के ऊपर डिपेंड होता है, मतलब अगर आप एनिमी के ग्रेनेड से पहले एबिलिटी यूज किए होंगे तो फिर उस टाइम पर आप टेलीपोर्ट होकर पीछे जा सकते हो। एंड अभी हम बात करते हैं नंबर थ्री ट्रिक के बारे में, जिसको यूज करते हुए आप एनिमी के ऊपर फेक रश कर सकते हो। इसमें आपको ज्यादा कुछ नहीं करना होता है, आपको बस कवर पे रह के Santino की एबिलिटी को एनिमी की तरफ छोड़ना होता है, जिससे होगा ये कि एनिमी आपकी स्टैचू के ऊपर फाइट करना स्टार्ट करेंगे एंड वो उसी में ही बिजी हो जाएगा और फिर उसके बाद आप एनिमी को पीछे से इजीली सरप्राइज अटैक दे सकते हैं। एंड अभी हम बात करते हैं नंबर टू ट्रिक के बारे में, जो कि है ग्रेनेड रश। अब देखो ये ट्रिक बोलने में बहुत ईजी है लेकिन करने में थोड़ा डिफिकल्ट है। बेसिकली ये ट्रिक पे आपको ग्रेनेड करने से पहले ही Santino की एबिलिटी को मूव करना होता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मेरे सामने कुछ एनिमी है तो मैंने क्या करा कि सबसे पहले Santino की एबिलिटी यूज करा, फिर उसके बाद उसी पर्टिकुलर लोकेशन पे ग्रेनेड कुक करके फेंक दिया। एंड जैसे ही मेरा ग्रेनेड उस एनिमी पे हिट होगा मैं तुरंत टेलीपोर्ट होकर उसके नजदीक में आ जाऊंगा और फिर उसके ऊपर फायर करके उसको नॉक कर दूंगा। लेकिन यहाँ पर मेरा ग्रेनेड डैमेज लगने के बाद मेरा टीममेट किल चोरी कर लिया, लेकिन फिर भी अगर मैं इस ट्रिक को अप्लाई कर लेता तो इजीली मैं उस एनिमी को नॉक कर लेता। एंड अभी हम बात करते हैं नंबर वन ट्रिक के बारे में, एंड शायद इस ट्रिक के बारे में ऑलरेडी सबको पता होगा। सो वो ट्रिक ये है कि जैसे ही cs rank के अंदर एंड जोन मूव करना स्टार्ट करेगा आपको अपने स्टैचू को जोन की तरफ छोड़ देना है और फिर एनिमी के साथ फाइट लेना स्टार्ट करना है। एंड जैसे ही आपको लगे कि फाइट वहां पे नहीं हो सकती तो आप तुरंत टेलीपोर्ट होकर जोन के अंदर मूव कर सकते हो। अब ये तो हो गई वो ट्रिक्स की आप cs rank के इंटेंस फाइट के अंदर कैसे Santino को यूज कर सकते हो। लेकिन अगर हम Santino की मूविंग स्टाइल को यूज करें देन हम राउंड स्टार्ट होते ही बहुत सारे एनिमी को सरप्राइज अटैक दे सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं मार्स इलेक्ट्रिक की बात करूँ तो यहाँ पे मैं एक ट्रिक अप्लाई करता हूँ कि जैसे ही राउंड स्टार्ट होता है मैं अपने स्टैचू को सामने वाले कवर के अंदर छोड़ देता हूँ और फिर दूसरी तरफ ग्रेनेड लेके एनिमी के ऊपर फेंकना स्टार्ट कर देता हूँ। एंड जैसे ही मेरा ग्रेनेड एनिमी पे हिट होता है मैं टेलीपोर्ट होकर इस तरफ आ जाता हूँ, जिससे होता ये कि एनिमी को लगता है कि मैं उस साइड से रश कर सकता हूँ, जिसके वजह से वो थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं। एंड इसी एडवांटेज को यूज करते हुए हम मार्स इलेक्ट्रिक के राउंड को इजीली विक्ट्री करवा लेते हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि Santino की मूविंग स्टाइल इस अपडेट से पहले नहीं था, जिसके वजह से ढेर सारे ट्रिक्स है जिसके बारे में मुझे नहीं पता है। तो इसीलिए मुझे कम से कम और दो से तीन हफ्ता टाइम चाहिए जिसे मैं ये न्यू Santino को यूज करते हुए बहुत सारे न्यू ट्रिक को डिस्कवर कर सकता हूँ। एंड उसके बाद अब राउंड स्टार्ट होते ही Santino की एबिलिटी से एनिमी के ऊपर इजीली सरप्राइज अटैक दे सकते हो। लेकिन अगर आप इस वीडियो को बहुत दिनों बाद देख रहे हो देन लेफ्ट वाले वीडियो पे क्लिक कर लेना, क्योंकि क्या पता तब तक वो वाला वीडियो आ भी चुका होगा।